हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg आज इस वीडियो में आप सभी को LIC एजेंट के Club Membership के बारे में बताने वाला हूं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि LIC Club Membership के कौन-कौन से लेवल होते हैं और ये भी जानेंगे कि अगर आप उन Club Membership के लेवल को अचीव करना चाहते हैं तो आपको क्या-क्या टारगेट्स कंप्लीट करने होंगे। तो अगर हम बात करते हैं 1 अप्रैल 1971 से पहले की, तो तब LIC में कोई भी Club Membership जैसे बेनिफिट अवेलेबल नहीं थे। लेकिन 1 अप्रैल 1971 के बाद LIC अपने एजेंट्स के लिए Club Membership के बेनिफिट लेकर आई। यहाँ पर LIC ने एक बात नोटिस की कि एक एजेंट तो ऐसा है जो साल में सिर्फ 12 पॉलिसी ही कर पाता है और एक एजेंट ऐसा भी है जो साल में 100, 200 या 500 पॉलिसी भी कर देते हैं। तो LIC ने यहाँ पर सोचा कि जो लोग अच्छा काम करते हैं उनको कुछ एडिशनल बेनिफिट भी मिलने चाहिए। तो LIC ने जो एजेंट अच्छा काम करते हैं उन एजेंट को अच्छा प्रोफेशनल इंश्योरेंस एजेंट का स्टेटस देने के लिए Club Membership के बेनिफिट को इंट्रोड्यूस किया था। LIC ने Club Membership के बेनिफिट्स को इसीलिए इंट्रोड्यूस किया होगा क्योंकि LIC ने सोचा होगा कि ऐसा करने से जो एजेंट्स हैं वो मोटिवेट होकर और अच्छा काम करने की कोशिश करेंगे। जो लोग कम काम करते हैं वो अच्छा काम करने की कोशिश करेगी और ऑलरेडी यहाँ पर जो अच्छा काम कर रहे हैं उनको एक अलग स्टेटस यहाँ पर मिलेगा और साथ ही साथ यहाँ पर एक प्रोफेशनल बिहेवियर भी LIC एजेंट का बना रहेगा। तो आइए अब जानते हैं कि क्लब मेंबर बनने के बाद LIC एजेंट को क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। तो यहाँ पर अगर कोई भी एजेंट क्लब मेंबर बन जाता है तो उसको जो कमीशन मिलता है वो तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में कुछ एडिशनल बेनिफिट भी मिलते हैं, जैसे कि ऑफिस अलाउंस। अगर आप क्लब मेंबर बन जाते हैं तो LIC आपको ऑफिस अलाउंस देती है जिसमें आप अपना ऑफिस कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आपको सेल्स प्रमोशन के लिए भी गिफ्ट आइटम्स LIC की तरफ से मिलते हैं। उसके बाद यहाँ पर LIC आपको विजिटिंग कार्ड्स प्रोवाइड करती है, जो भी आपके टेलीफोन के एक्सपेंस होते हैं वो आपको मिलते हैं। अगर यहाँ पर LIC की तरफ से कोई भी कन्वेंशन होती है तो उसमें जाने के लिए आपको इन्विटेशन मिलता है। साथ ही साथ जो भी आपका ट्रैवलिंग अलाउंस होगा वो भी LIC की तरफ से आपको रीइम्बर्स कर दिया जाता है। इसके अलावा LIC की तरफ से आपका जो है ग्रुप इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाता है और जो आपकी फैमिली है उसके लिए भी आपको मेडिकल इंश्योरेंस मिलता है, या हम कह सकते हैं कि मेडिक्लेम फैसिलिटी आपको मिलती है। उसके अलावा अगर आप हाउसिंग लोन लेना चाहते हैं तो आपको कम इंटरेस्ट पे LIC से हाउसिंग लोन मिल जाता है। तो इस तरह के और भी काफ़ी बेनिफिट्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ क्लब मेंबर एजेंट्स को मिलते हैं। तो आप भी इन बेनिफिट्स को ले सकते हैं अगर आप एक क्लब मेंबर बन जाते हैं। तो आइए अब बात करते हैं कि Club Membership के कौन-कौन से लेवल होते हैं। तो यहाँ पर LIC की तरफ से 7 तरह के Club Membership लेवल दिए हुए हैं। सबसे पहले जो लेवल है वो है डिस्टिंग्विश्ड एजेंट क्लब। उसके बाद जो दूसरा लेवल है वो है branch manager club. Third level यहाँ पर जो दिया गया है वो है डिविजनल मैनेजर क्लब। उसके बाद है जोनल मैनेजर क्लब, उसके बाद है चेयरमैन क्लब, उसके बाद है गैलेक्सी क्लब और जो सेवंथ लेवल है वो है कॉर्पोरेट क्लब। तो यहाँ पर अगर हम टॉप Club Membership की बात करें तो कॉर्पोरेट क्लब सबसे टॉप Club Membership में आता है। अगर हम बिगिनर की बात करें तो B M, D M, Z M club membership beginners level पर होती है। तो आइए अब मैं आपको बता देता हूँ कि कौन सी Club Membership को लेने के लिए आपको कितना क्राइटेरिया LIC में फुलफिल करना होगा, यानी कि कितना टारगेट आपको अचीव करना होगा। तो यहाँ पर अगर आप सबसे पहले डिस्टिंग्विश्ड क्लब के मेंबर बनना चाहते हैं तो आपको Net No. of Lives 40 करनी होगी, यानी कि जो आपको 40 लाइफ्स हैं उनका इंश्योरेंस करना होगा। 40 लाइफ्स का मतलब ये है कि 40 अलग-अलग लोगों की यहाँ पर आपको पॉलिसी करनी होगी। Net No. of Lives यहाँ पर इसीलिए लिखा हुआ है क्योंकि इसमें आपकी लैप्स पॉलिसी काउंट नहीं होगी। जो भी आप पॉलिसी एक साल में करते हैं उसमें से आपकी पिछले साल की जो भी लैप्स पॉलिसी है वो यहाँ पे से माइनस कर दी जाएगी। उसके बाद ही यहाँ पर Net No. of Lives calculate की जाती हैं। तो यहाँ पर आपको 40 लाइफ्स करनी होगी और साथ ही साथ जो इसका फर्स्ट ईयर कमीशन होगा वो पचास हजार रुपये आपको अर्न करना होगा। ये क्राइटेरिया आपको एक साल फुलफिल करना होगा। अगर आप एक साल ये क्राइटेरिया कर देते हैं तो आप यहाँ पर इस क्लब के मेंबर बन जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो दूसरा है वो है ब्रांच क्लब मेंबर। तो ब्रांच क्लब मेंबर बनने के लिए आपको 50 Net No. of Lives करनी होगी और उसी के साथ साथ आपको अठहत्तर हजार रुपये का फाइनेंशियल ईयर में कमीशन अर्न करना होगा, जो कि आपका फर्स्ट ईयर कमीशन होता है। ये जो हम कमीशन की बात कर रहे हैं वो फाइनेंशियल ईयर 2020 से लेके 2021 के लिए अप्लीकेबल है। ये टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है, तो आप उसके अकॉर्डिंग देख सकते हैं। तो अभी यहाँ पर बीएम क्लब मेंबर को कंप्लीट करने के लिए आपको अठहत्तर हजार रुपये का कमीशन अर्न करना होगा। ये आपको जो क्राइटेरिया है वो लगातार आपको 3 सालों के लिए फुलफिल करना होगा, यानी कि लगातार आपको 3 सालों के लिए 50 Net No. of Lives करनी होगी। उसके बाद अगर आप डिविजनल मैनेजर क्लब के मेंबर बनना चाहते हैं तो आपको 80 लाइफ्स करनी होगी। उसी के साथ साथ एक लाख बत्तीस हजार रुपये का फर्स्ट ईयर कमीशन अर्न करना होगा। ये भी आपको लगातार 3 साल कंप्लीट करने होंगे। ऐसे ही जोनल मैनेजर में आपको 100 लाइफ्स करके तीन लाख आठ हजार रुपये का कमीशन अर्न करना होगा और ये टारगेट भी आपको लगातार 3 साल करना है। उसके बाद अगर आप चेयरमैन क्लब मेंबर बनना चाहती हैं तो 130 लाइफ्स आपको करनी होगी, साथ ही साथ चार लाख बयालीस हजार रुपये का कमीशन आपको अर्न करना होगा। ये आपको टारगेट लगातार 3 सालों के लिए कंप्लीट करना होगा, तभी आप चेयरमैन क्लब के मेंबर बन पाएँगे।
उसके बाद यहाँ पर अगर आपको गैलेक्सी क्लब मेंबर बनना है तो एक साल में आठ लाख रुपए का कमीशन अर्न करना होगा। यहाँ पर लाइफ्स की कोई भी लिमिट नहीं दी गई है और ये टारगेट आपको लगातार दो साल कंप्लीट करना होगा ताकि आप गैलेक्सी क्लब मेंबर बन सकें। उसके बाद अगर आप कॉर्पोरेट क्लब मेंबर बनना चाहते हैं तो 18 लाख रुपए का फर्स्ट ईयर कमीशन आपको अर्न करना होगा और ये भी आपको लगातार दो साल के लिए करना होगा ताकि आप कॉर्पोरेट क्लब के मेंबर बन जाएं। कॉर्पोरेट क्लब में भी आपको नंबर ऑफ लाइफ्स पर कोई भी लिमिट नहीं दी गई है। तो ये जो मैंने आपको बताया है ये Club Membership को क्वालिफाई करने का क्राइटेरिया है। ये criteria time to time change होता रहता है, तो जिस भी साल में भी आप Club Membership का टारगेट करना चाहते हैं तो उसी साल का आप यहाँ पे लेटेस्ट जो भी इसकी क्राइटेरिया है वो देख सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर कोई भी Club Membership को अचीव कर लेते हैं उसके अकॉर्डिंग ही आपको एडिशनल बेनिफिट्स मिलना शुरू हो जाते हैं। जितने ऊपर का लेवल आप यहाँ पर अचीव करते हैं उतने ही ज़्यादा अच्छे बेनिफिट्स आपको LIC की तरफ से मिलते हैं। आगे आने वाली वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि कौन-कौन से क्लब मेंबर को कौन-कौन से बेनिफिट मिलते हैं और कितने अमाउंट तक का बेनिफिट LIC की तरफ से आपको मिलता है। उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं आप सभी के लिए ऐसी वीडियोस लाता रहता हूं। धन्यवाद।